भारत का मुरीद तो अब धीरे धीरे पूरा विश्व हो रहा है। पीएम मोदी की तारीफों में कसीदे अब तो ब्रिटेन के सांसद भी पढ़ रहे हैं। न ही सिर्फ पीएम मोदी की तारीफों के पुल बांधे, बल्कि पाकिस्तान को नसीहत तक दे डाली। इतना ही नहीं, बीबीसी डॉक्यूमेंट्री को लेकर भी उन्होंने बहुत बड़ा बयान दिया है। पहले आपको बताएंगे कि ब्रिटेन के सांसद ने प्रधानमंत्री मोदी की क्या तारीफ की, उसके बाद बताएंगे कि पाकिस्तान और बीबीसी डॉक्यूमेंट्री को लेकर क्या कहा। बता दें कि ब्रिटेन के सांसद बॉब ब्लैकमैन ने कहा कि भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कमाल का काम किया है। उन्होंने कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्था बनने की राह पर है। ब्रिटेन की कंजर्वेटिव पार्टी के सांसद बॉब ब्लैकमैन ने कहा, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत सरकार ने देश की अर्थव्यवस्था को बदलने के लिए कमाल का काम किया है। भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है और दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्था बनने की राह पर है। भारत दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाला देश बनने वाला है और ये दुनिया का सबसे लोकतंत्र भी है। जब मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने प्रदेश की अर्थव्यवस्था को आर्थिक शक्ति बनाया और अब वो बतौर प्रधानमंत्री देश की अर्थव्यवस्था को भी मजबूत कर रहे हैं। बॉब ब्लैकमैन ने आगे कहा, जहां तक मुझे लगता है कि मैं भाजपा का लंबे समय से समर्थक रहा हूं। मुझे लगता है कि भाजपा और ब्रिटेन की कंजर्वेटिव पार्टी सहयोगी है। जिस तरह ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी है, उसी तरह भारत में भाजपा। बॉब ब्लैकमैन ने भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान और खराब आर्थिक हालत को लेकर भी बयान दिया है। उन्होंने पाकिस्तान को चेतावनी देते हुए कहा, पाकिस्तान को अपनी जमीन पर चल रहे आतंकी कैंपों को खत्म करना होगा। सिर्फ इतना ही नहीं, ब्लैकमैन ने पीओके को गैरकानूनी रूप से कब्जा किया गया कश्मीर कहकर संबोधित किया। ब्लैकमैन ने कहा, पाकिस्तान को पहले अपनी जमीन पर चलने वाले आतंकी कैंपों को खत्म करना होगा, खासकर गैरकानूनी रूप से कब्जाए कश्मीर से आतंकी कैंपों को खत्म करना होगा, उसके बाद ही शांति हो सकती है। वहीं ब्लैकमैन ने पीएम मोदी पर बनी बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री को लेकर प्रोपेगेंडा करार दिया। उन्होंने कहा कि बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री में तथ्यों को पूरी तरह से बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया है। ब्रिटिश सांसद ने कहा, पीएम मोदी पर बीबीसी का वीडियो उपहास से भरा था और इसे एक बाहरी संगठन द्वारा निर्मित किया गया था और ब्रिटिश ब्रॉडकास्टर द्वारा इसकी देखरेख की गई थी। मैंने डॉक्यूमेंट्री के दोनों हिस्सों को देखा है, इसे देखकर मेरा खून खौल उठा। मुझे लगता है कि बीबीसी को ऐसे कार्यों में लिप्त नहीं होना चाहिए। बॉब ब्लैकमैन का भारत की तारीफ करना, पाकिस्तान को नसीहत और बीबीसी डॉक्यूमेंट्री पर गुस्सा होना, इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।